बहुत लंबे समय से दुनिया में luxury cars का एपिटमी एस क्लास को माना जाता रहा है, लेकिन जब से दुनिया suvs की तरफ शिफ्ट होने लगी है, लोग लग्जरी suvs भी बहुत ज़्यादा खरीद रहे हैं और mercedes भी बहुत सारी लग्जरी suvs बनाती है। एंड इनकी जो फ्लैगशिप एसयूवी है वो है जीएलएस, जिसे S class of suvs भी बोला जाता है। पर मेरा मानना है कि जो असली एस क्लास ऑफ suvs है ना, वो जीएलएस नहीं है, बल्कि वो है रेंज रोवर। क्योंकि जब आप एक गाड़ी को एसयूवी बोलते हैं तो उसके अंदर वो कैपेबिलिटीज़ भी होनी चाहिए कि वो प्रॉपरली ऑफ रोड कर सके। और जीएलएस में ना तो लो रेंज मिलता है और ना ही मैकेनिकल लॉकिंग डिफरेंशियल्स। यहाँ तक कि इसकी जो वाटर वेडिंग कैपेसिटी है वो भी सिर्फ 500 सौ एम एम की है। वहीं अगर हम लैंड रोवर की top of the line most luxurious SUV की बात करें, यानी कि लॉन्ग व्हील बेस वाले वर्जन की, उसके अंदर ये सारे ही इक्विपमेंट्स मिल जाते हैं और साथ ही साथ उसके अंदर 900 सौ एम एम की वाटर वेडिंग कैपेसिटी तक मिलती है। और ये गाड़ी ऐसे ऑफ रोड करती है जैसे कि टोयोटा की कोई मॉडिफाइड रॉक क्रॉलर हो। लेकिन अनलाइक कोई भी प्रॉपर रगेड एसयूवी, आपको लैंड रोवर की कार्स में off roading करने के लिए कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ना ही आपके पास किसी भी तरीके की ऑफ रोड एक्सपर्टीज होने की ज़रूरत है। बस इस डायल को घुमाइए और सारा का सारा काम गाड़ी आपके लिए अपने आप कर देगी। और ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे प्रोफेशनल कैमरास के आगे आईफोन। एक के अंदर बहुत सारी सेटिंग्स को छेड़ना पड़ता है तब जाके आप एक अच्छी फ़ोटो या वीडियो ले पाते हो, और दूसरे के अंदर बस एक बटन दबाना पड़ता है। और बिल्कुल एक स्मार्टफोन की तरह ही इस गाड़ी के अंदर भी हर चीज़ कंप्यूटर संभालता है। और इसीलिए शायद जेएलआर के फॉर्मर सीईओ ने कहा था कि we are an IT company, क्योंकि कंप्यूटर्स को ऑपरेट करने के लिए सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है और उनके अकॉर्डिंग उन्हें millions of lines of codes लिखने पड़ते हैं और तब जाके ये गाड़ियाँ ऐसे कारनामे डायल घुमाने भर से कर पाती हैं। लेकिन इस लग्जूरियस off roading एक्सपीरियंस के अलावा भी लैंड रोवर का नाम एक चीज़ से जोड़ा जाता है और वो है यस, अनरिलायबिलिटी। और इसीलिए आज मैं इस video में आपको बताऊंगा कि कैसे लैंड रोवर की जो सबसे बड़ी खूबी है वही उनके लिए मुसीबत भी बन जाती है। इसीलिए इस video को पूरा देखना, क्योंकि इसके अंदर मैंने बहुत सारे इंसाइट्स दिए हैं और अगर आप कहीं से मिस करोगे या स्किप करोगे तो वो छूट जाएंगे। पर उससे पहले please consider subscribing this channel, क्योंकि आप जब सब्सक्राइब करते हैं हमें तो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। तो यार सबसे पहले हम समझते हैं कि वो कौन-कौन सी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो लैंड रोवर ने over the period of time acquire करी हैं, जिनकी मदद से ये कार्स असली वाली लग्जरी suvs बन पाई हैं। तो शुरुआती दिनों में लैंड रोवर भी बिल्कुल वैसी ही suvs बनाती थी जैसे बाकी ब्रांड्स बनाते थे, यानी कि इनके अंदर हर एक चीज़ मैनुअली ऑपरेट होती थी, फिर वो चाहे इनके गियर हों, लो रेंज गियर्स हों या फिर लॉकर्स हों। और ये गाड़ियाँ भी दूसरी suvs की तरह ही बॉडी ऑन फ्रेम कंस्ट्रक्शन पर आती थी। लेकिन धीरे धीरे ये लग्जरी suvs बनती चली गई, क्योंकि जिन देशों के अंदर इनको बेचा जाता था ना, वहाँ पर अमीर लोग रहते थे और उन लोगों को अपनी गाड़ी से कंफर्ट चाहिए था। और इसी सीक्वेंस में सबसे बड़ा चेंज आया 1994 में, जब इस डूबती हुई कंपनी को bmw ने एक्वायर कर लिया। एक्चुअली उस टाइम प्रॉपर suvs बनाना सब ब्रांड्स को नहीं आता था और इसमें bmw भी शामिल थी। इसीलिए bmw ने इस फेल होते हुए ब्रांड को खरीद लिया ताकि वो अपनी असली राइवल यानी कि mercedes की तरह suvs बना पाए। और इसी तरीके से bmw ने लैंड रोवर की बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ को अडेप्ट करा और लॉन्च कर दी अपनी X5।
और जब bmw ने लैंड रोवर से सब कुछ सीख लिया, तब इसे इन्होंने फोर्ड को बेच दिया। अब भले ही bmw को लैंड रोवर से बहुत कुछ मिला हो, लेकिन ऐसा नहीं है कि उनको कुछ नहीं मिला, बल्कि लैंड रोवर को bmw से दो ऐसी चीज़ें मिली जिनकी वजह से वो आज असलियत में लैंड रोवर के लाने लायक गाड़ी बन पाई हैं, जिसमें पहली चीज़ थी मोनोकॉक शैसी और दूसरी थी इंडिपेंडेंट सस्पेंशन। मोनोकॉक शैसी से इनकी गाड़ियां हल्की हुई और टॉप हैवी कम होने की वजह से इनके अंदर बॉडी रोल काफ़ी कम फील होने लगा। And all four independent suspension से भी इन गाड़ियों के अंदर बॉडी रोल कम हुआ और उनकी जो राइड थी ना, एक कार लाइक फील होने लगी। लेकिन देखा जाए ना तो आज भी कई सारे प्रीमियम ब्रांड्स तक हैं जो कि और फोर इंडिपेंडेंट सस्पेंशन का इस्तेमाल नहीं करते हैं, जैसे कि LC300 जो कि टोयोटा की सबसे बड़ी गाड़ी है और उसके अंदर भी रिजिड एक्सल आता है रियर के अंदर। तो इसके अंदर ऐसा क्या खास था जो एल आर ने इसको इतने टाइम पहले यूज़ करने का सोचा? तो चलो ये जानने के लिए सबसे पहले हम इस सस्पेंशन को ही डिटेल के अंदर समझ लेते हैं। एक्चुअली ये जो रिजिड एक्सल सस्पेंशन होते हैं ये ट्रक्स में और असली suvs के अंदर इस्तेमाल किए जाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा रोबस्ट होते हैं, ये बहुत ज़्यादा लोड को कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा इन सस्पेंशन की वजह से आपकी गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा आर्टिकुलेशन मिलता है और इसीलिए खतरनाक ऑफ रोड कंडीशंस में भी ये गाड़ियाँ बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाती हैं। लेकिन ये जो रिजिड एक्सल वाले सस्पेंशन है ना, इनके साथ एक प्रॉब्लम भी है। दरअसल जब रिजिड एक्सल वाले सस्पेंशन में एक व्हील ऊपर या नीचे जाता है रोड्स में गड्ढों की वजह से या फिर ऑफ रोड कंडीशंस में, तो एक मोटे सॉलिड एक्सल से जुड़े होने की वजह से ये असर दूसरे व्हील पर भी आता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और यही जो मोशन होता है ना, वो आपकी एसयूवी के कैबिन में भी ट्रांसफर होता है, इसीलिए आपको आपकी एसयूवी झूलती हुई फील होती है हल्के फुल्के एंडुलेशंस में भी। वहीं अगर हम बात करें इंडिपेंडेंट सस्पेंशंस की, तो उसमें व्हील कोई सॉलिड एक्सल से नहीं जुड़ा होता है और इसीलिए आपको कार के अंदर कोई खासा मोशन पता नहीं लगता है। और इसी कंफर्ट के लिए लैंड रोवर ने इस सस्पेंशन सेटअप को चूज करा और आज उनकी सारी ही गाड़ियां इंडिपेंडेंट सस्पेंशन के साथ आती हैं। इवन जो उनकी हार्डकोर off-roaders हैं जैसे कि defender और डिस्कवरी 5, उनके भी चारों के चारों पहियों में इंडिपेंडेंट सस्पेंशन ही मिलते हैं। लेकिन लैंड रोवर के लिए शायद इंडिपेंडेंट सस्पेंशन का कंफर्ट भी काफ़ी नहीं था, इसीलिए उन्होंने अपनी गाड़ियों में से कन्वेंशनल शॉक अब्जॉर्बर हटा के उनकी जगह एयर बैग वाले सस्पेंशन लगा दिए, वो भी आज से 25 से 30 साल पहले। एक्चुअली इसमें कुछ कंपोनेंट्स होते हैं जो कि इस पूरे के पूरे सिस्टम को रन करते हैं, जैसे कि इसमें एयर बैग स्ट्रट्स होते हैं जो कि फूलते और डिफ्लेट होते हैं ताकि गाड़ी की हाइट ऊपर नीचे करी जा सके। इसमें एक टैंक होता है जिसमें प्रेशराइज्ड हवा भरी होती है जो इन्हें इन्फ्लेट करने में मदद करता है, और एक गाड़ी का पंप होता है जो इसे उठाने में मदद करता है। इसके अलावा एक सेंसर होता है जो हाइट को कंट्रोल करता है और एक कंट्रोलर होता है जिसकी मदद से आप डिजायर्ड हाइट को ना चूज कर सकते हो। लैंड रोवर ने सस्पेंशन अपनी गाड़ियों के अंदर इसलिए दिया था क्योंकि राइड क्वालिटी जो होती है ना इसकी, वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होती है, इतनी कि rolls royce जैसी गाड़ियों में भी एयर सस्पेंशन ही मिलते हैं आपको। और साथ ही साथ इससे गाड़ी को ऊंचा और नीचा करने में मदद मिलती है एज पर रिक्वायरमेंट। अब इसमें इतनी सारी खूबियां हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे ब्रांड्स हैं ना इससे बचते हैं, मतलब इन एयर सस्पेंशन से, और ऐसा क्यों है वो मैं आपको video में आगे बताऊंगा।
अब भले ही ये suvs रोड पर ग्लाइड करती हों एक लग्जरी सेडान की तरह, पर एट द एंड थी तो ये suvs he with all the bells and whistles required for off roading. और जो off roading करते हैं उन्हें पता होगा कि off roading करना किसी बच्चे का खेल नहीं है। अगर आप ठीक से ट्रांसफ़र केस को इस्तेमाल नहीं करना जानते हैं, लॉकिंग डिफरेंशियल कब इस्तेमाल करने होते हैं ये आपको नहीं पता है, या फिर ट्रैक्शन कंट्रोल कब ऑन करना है या ऑफ करना है ये आप नहीं जानते हैं, तो आपकी गाड़ी फंस भी सकती है। और इसीलिए ये सब कुछ ठीक से करने के लिए आपको एक एक्सपर्ट होने की ज़रूरत है। लेकिन अगर एक लग्जरी एसयूवी में एक्सपर्टीज की ज़रूरत पड़े तो वो लग्जरी ही किस काम की, राइट? यही सोचते हुए लैंड रोवर ने 2004 में आई अपनी लैंड रोवर डिस्कवरी 3 में टेरेन रिस्पॉन्स सिस्टम डाल दिया। और ये बिल्कुल एक ऑटोमेटिक गियर की तरह था, यानी कि ये सारी चीज़ें खुद करता था पर ऑफ रोड के लिए। लेकिन अनलाइक ऑटोमेटिक गियर, यहाँ पर ये सिस्टम कार के बहुत सारे कंपोनेंट्स को एक्टिवेट, डीएक्टिवेट और कंट्रोल करता है। जैसे अगर आप कार को सैंड में चलाना चाहते हो तो इस डायल को सैंड मोड में डाल दो। अब इससे क्या होगा कि जो कार का ऑनबोर्ड कंप्यूटर है वो इंजन के और गियर के रिस्पॉन्स को बढ़ा देगा और सेंटर डिफरेंशियल्स को लॉक कर देगा ताकि आप फंसो ना कहीं पर। अगर आपको बहुत ज़्यादा हार्श टेरेन्स में गाड़ी चलानी है तो आप सिंपली इसको रॉक क्रॉल मोड में डाल दो। इसमें कंप्यूटर एक्सेलरेटर के रिस्पॉन्स को सॉफ्टन कर देगा। और ऐसे ही grass, gravel and snow mode में कार का ट्रैक्शन ऑन कर दिया जाता है टायर्स को स्लिप होने से रोकने के लिए। गियर जल्दी जल्दी चेंज होते हैं, एक्सेलरेटर का जो रिस्पॉन्स होता है वो सॉफ्ट हो जाता है ताकि आपको ट्रैक्शन में मदद मिल सके, और हिल डिसेंट कंट्रोल तक अपने आप एक्टिवेट हो जाता है। और इसी तरीके से कुछ और मोड्स हैं जो इन गाड़ियों के अंदर मिलते हैं जो कंप्यूटर अपने आप संभालता है। लेकिन अगर आप नींद में गाड़ी चला रहे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप किस तरीके के टेरेन पर हैं, तो आप सिंपली इस डायल को ऑटो पर डाल दो और गाड़ी टेरेन को अपने आप डिटेक्ट कर लेगी और आपको वहाँ से निकाल देगी। तो अब तक आप समझ चुके होंगे कि ये जो लैंड रोवर की कार्स हैं ये कितनी ज़्यादा सोफिस्टिकेशन के साथ बनाई जाती हैं ताकि इनके ड्राइवर्स को off roading करते वक्त भी लग्जरी फील मिल सके। लेकिन यही जो इन गाड़ियों की सोफिस्टिकेशन है ना, ये एक सरदर्द भी बन जाती है। मैं पहले इस बात का जिक्र कई बार कर चुका हूँ कि कैसे लैंड रोवर की कार्स रिलायबिलिटी चार्ट में सबसे ज़्यादा नीचे आती हैं दुनिया भर के बाकी ब्रांड्स के मुकाबले, और ऐसा होने का एक बड़ा कारण इन गाड़ियों की कॉम्प्लेक्सिटी को माना जाता है। जैसे कि as per user reviews, Land Rover में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है वो आती है उनके एयर सस्पेंशंस में। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया था कि इन सस्पेंशन से इन गाड़ियों की राइड क्वालिटी बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाती है और इनको एडजस्ट करने में बहुत ज़्यादा आसानी हो जाती है इनकी हाइट्स वगैरह को। लेकिन ये जो सिस्टम है ना, ये बहुत ज़्यादा Complex होता है और कई बार देखने को मिलता है कि ये जो एयर बैग्स हैं ये लीक कर जाते हैं। लैंड रोवर के सस्पेंशन में लगने वाले एयर स्ट्रट्स में इनिशियली एक छोटा सा लीकेज होता है जो कि वक्त के साथ लगातार बढ़ता चला जाता है, और फिर जो लैंड रोवर के ड्राइवर्स होते हैं, जो को पैसेंजर्स होते हैं, उनको फील होने लगता है कि गाड़ी एक तरफ से दब रही है। और अगर इस प्रॉब्लम को इन गाड़ियों के ओनर्स बहुत लंबे समय तक एड्रेस नहीं करते हैं तो इस वजह से एयर कंप्रेसर फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और कई केसेस में पूरे के पूरे सस्पेंशन सिस्टम को ही बदलना पड़ता है। और माना जाता है कि जो रेंज रोवर है और लैंड रोवर डिस्कवरीज है ना, इनके अंदर प्रॉब्लम ये ज़्यादा आती है थोड़ी।
इसके अलावा कई ओनर्स की रिपोर्ट में फ्रंट डिफरेंशियल का फेलियर भी देखने को मिला है, जो कि एक बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ हो सकती है ड्राइवर के लिए। और इसीलिए कई ओनर्स को ऐसे में पूरे पूरे फ्रंट डिफरेंशियल को ही चेंज कराना पड़ा है, वो भी सिर्फ चालीस से पचास हज़ार किलोमीटर चली हुई गाड़ी में, जो कि किसी भी गाड़ी के लिए बहुत कम है। अब ऐसे तो और भी कई सारी प्रॉब्लम्स हैं जो इनके अंदर देखने को मिलती हैं, क्योंकि ये गाड़ियाँ बहुत ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड हैं, बहुत ज़्यादा Complex हैं, एक सॉफ्टवेयर द्वारा रन करी जाती हैं। लेकिन देखा जाए तो ये चीज़ कोई लैंड रोवर के साथ एक्सक्लूसिव नहीं है, बल्कि हर लग्जरी ब्रांड के साथ हमें ये देखने को मिलता है। और bmw और mercedes जैसे ब्रांड्स के साथ भी हमें ऐसी प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। पर लैंड रोवर के suvs के साथ ये दिक्कत है कि इनके अंदर वो सारे फीचर्स तो मिलते ही हैं जो कि एक प्रॉपर लग्जरी सेडान के अंदर मिलते हों, जैसे कि mercedes और bmw के अंदर। लेकिन इसके साथ ही साथ इसके अंदर off roading फीचर्स भी एडअप हो जाते हैं, जिसके बारे में मैंने पूरी की पूरी वीडियो के अंदर बात करी है। और इसीलिए इन गाड़ियों के फेलियर रेट बाकी लग्जरी सेडान वगैरह से थोड़े से और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ऐसा मैं मानता हूँ। खैर, अब जो भी दिक्कतें हो, लैंड रोवर के अंदर कोई बंदा करोड़ों रुपए लगाने के बाद ये नहीं बोल सकता है कि ये गाड़ियाँ ओवर प्राइज्ड हैं, जैसे कि टोयोटा के लिए बोला जाता है, क्योंकि ये गाड़ियाँ भर भर के फीचर्स, कंफर्ट, परफॉर्मेंस और स्टेटस देती हैं। अब इसी एंड नोट पर इस video को ख़त्म करते हैं। आपको अगर मेरी ये video पसंद आई हो तो अपने विचार कमेंट्स के अंदर ज़रूर डाल देना। इसके अलावा आप मेरा instagram भी फॉलो कर सकते हैं। मैंने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेटिव रील्स तैयार कर ली हैं जो कि मैं एक्सक्लूसिवली वहाँ पर डालने वाला हूँ शुरुआत में। और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स एंड फैमिलीज़ के साथ। और लास्ट में ये भी ज़रूर बताइए कि क्या आप अपनी ज़िंदगी में लैंड रोवर की नई या प्री ओन्ड गाड़ी कभी लेना चाहेंगे। इस video में बस इतना ही। Thank you.